Hello everyone, Shivshakti channel में आप सबका स्वागत है। ये जो वीडियो रहेगी ये रियल ट्विन फ्लेम के ऊपर रहेगी, क्योंकि अभी इससे पहले मैंने जो वीडियो बनाई थी वो फॉल्स ट्विन फ्लेम के ऊपर बनाई थी। तो बहुत से आ, बहुत से नहीं, एक दो कमेंट ऐसे आए जो बोल रहे थे ये फॉल्स ट्विन फ्लेम बिल्कुल फेक है या गलत है। तो यहाँ मैं बता दूँ, जो रियल डिवाइन फेमिनाइन होती हैं या रियल डिवाइन मैस्कुलाइन, मतलब जब आप रियल डिवाइन फेमिनाइन हो तो आपके काउंटर पार्ट भी रियल डिवाइन मैस्कुलाइन है, ओके। आप रियल ट्विन फ्लेम हो तो आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगता है खुद को पहचानने में, अपने काउंटर पार्ट को पहचानने में। रियल डिवाइन फेमिनाइन बहुत जल्दी पहचान लेती हैं अपने डिवाइन मैस्कुलाइन को, ठीक है। बट कुछ होती हैं जो नहीं पहचान पाती हैं, बट उनको भी आगे डिवाइन कहीं ना कहीं से कंफर्मेशन दे ही देता है कि आप रियल ट्विन फ्लेम, आपका जो पर्सन है रियल डिवाइन मैस्कुलाइन है, आप ट्विन फ्लेम जर्नी में हो, ठीक है। तो जो रियल ट्विन फ्लेम्स होते हैं उनके साथ ऐसा ज़रूर होता है जिसकी भी अवेकनिंग पहले होती है, ठीक है। डिवाइन फेमिनाइन हो उनके साथ भी या डिवाइन मैस्कुलाइन हो उनके साथ भी, क्योंकि आजकल बहुत से ऐसे सेशन हैं जिसमें डिवाइन मैस्कुलाइन की अवेकनिंग पहले हो रखी है, ठीक है। तो किसी की भी अवेकनिंग पहले हो सकती है, वो डिवाइन फेमिनाइन भी हो सकती हैं और डिवाइन मैस्कुलाइन भी हो सकते हैं। तो दोनों के लिए ये वीडियो रहेगी, ठीक है। देखिए, सबसे पहले आ, आपकी लाइफ में जब आपके काउंटर पार्ट की एंट्री होती है डिवाइन फेमिनाइन की लाइफ में, ठीक है, जब आपके काउंटर पार्ट आपकी लाइफ में एंट्री करते हैं उसके बाद डिवाइन फेमिनाइन को किसी से भी प्यार नहीं होता है। ये सबसे पहला साइन है। वो फिर भटकती नहीं है। अभी तक आ, प्यार को ढूंढ रही थी, रिलेशनशिप को ढूंढ रही थी, भाग रही थी इधर उधर लोगों के पीछे कि मुझे लव करो, मुझे लव चाहिए, या को डिपेंडेंसी वाली एनर्जी जो थी वो यहाँ पर ख़त्म हो जाती है। यहाँ डियर फिर आ, अपने प्यार के लिए किसी और पे डिपेंड नहीं रहती, इवन अपने काउंटर पार्ट पे भी डिपेंड नहीं रहती है। वो वहीं पे ठहर जाती है, एक ठहराव आ जाता है डिवाइन फेमिनाइन की लाइफ में प्यार को लेकर, ठीक है। तो ये पहला साइन है। अगर आपके साथ ऐसा हुआ है तो आप रियल ट्विन फ्लेम हो, ठीक है। नेक्स्ट साइन है वो ये है कि आपकी जो स्पिरिचुअल अवेकनिंग होती है, कुंडलिनी अवेकनिंग होती है, वो आपके रियल काउंटर पार्ट के आने के बाद ही होती है। आपकी स्पिरिचुअल जो ग्रोथ होती है ये वो आपके काउंटर पार्ट के आने के बाद ही आपकी होती है। आप देखोगे आपके अंदर स्पिरिचुअल ग्रोथ हो रही है, आप बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल होते जा रहे हो, आप बहुत ज़्यादा रिसर्च कर रहे हो, हिस्टोरिकल न्यू स्टोरी या मिस्टीरियस स्टोरी, मिस्टीरियस वर्ल्ड में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट ले रहे हो, आप ऐसी चीज़ों को पढ़ना स्टार्ट कर देते हो, ठीक है। ये दूसरा साइन है कि आप रियल ट्विन फ्लेम हो और जो आपके काउंटर पार्ट हैं, आपके डिवाइन मैस्कुलाइन है, वो आपके बिल्कुल रियल ट्विन फ्लेम है, ठीक है।
वही आपकी डिवाइन मैस्कुलाइन है। नेक्स्ट आपका है, अगर आप सेपरेशन में भी होते हो, ठीक है, यहाँ पे थोड़ा कंफ्यूज हो जाते हैं लोग, आप सेपरेशन में भी होते हो उसकी बात बाद में करेंगे। आप बबल फेज जब चलता है तो आपके जो डिवाइन मैस्कुलाइन है वो आपके अंदर कमियां भी निकालते हैं और अच्छाइयाँ भी निकालते हैं, ठीक है, और आपको मोटिवेट भी करते हैं। ऐसा नहीं है वो आपको कुछ भी करने से रोकें, वो आपकी ग्रोथ करने के लिए आपकी लाइफ में आते हैं। वो चाहते हैं आप ग्रो करो, आप कुछ करो, और उन्हें पता होता है थ्री डी वर्ल्ड में आप दोनों भूल जाते हो, बट उनका हायर सेल्फ, आपका हायर सेल्फ जानता है कि आप इस थ्री डी वर्ल्ड में किसी पर्पस के लिए आए हो, ठीक है, आपका कोई लाइफ पर्पस है, तो वो आपको इनडायरेक्टली ये सब बातें बताते हैं कि आप ये कर सकते हो, आपके अंदर ये खासियत है, आपके अंदर ये अच्छाई है, आपके अंदर ये बुराई है, ठीक है। बट आपका जब सेपरेशन आता है वहाँ पे वो आपको सपोर्ट नहीं करते हैं, आपको अवॉइड करते हैं, आपको इग्नोर इग्नोर करते हैं, ताकि आप खुद को बेस्ट वर्जन बना सको और एक जो आपकी रियलिटी है, जो आपका ट्रू सेल्फ है, उसको सरफेस पर ला सको, ठीक है, आप ट्रांसपेरेंट हो सको, जैसे आप अंदर हो वैसे ही बाहर से दिखो, ठीक है, एक बेस्ट वर्जन बन के इस वर्ल्ड में आपका नाम हो, ठीक है। तो जब आप ऐसे सब चीज़ें आपके साथ होती हैं, आप कंफ्यूज हो जाते हो कि वो तो सेपरेशन में भागते हैं, रन करते हैं, अच्छे से बात नहीं करते हैं, वो नहीं आएंगे जब तक आप अपने इशू ब्लॉकेज अपने आप को हील नहीं कर लेते, ठीक है। और अगर ये सब चीज़ें आपके साथ हो रही हैं, साथ में ये सब सेपरेशन में भी ये सब कुछ हो रहा है, then आप समझ जाओ आप ट्विन फ्लेम हो। बट अगर आपको जो मैंने और साइन बताए हैं और ये साइन आपसे मिलता है कि वो आपको अब्यूज़ करते हैं, आपको सपोर्ट नहीं करते हैं, आपसे बदतमीज़ी से बात करते हैं, बहुत ज़्यादा नार्सिस्ट हैं और ये साइन भी सारे नहीं मिल रहे हैं, तब आप कहीं ना कहीं फॉल्स ट्विन फ्लेम में होते हो, ठीक है। नेक्स्ट जो है वो ये है, आपके काउंटर पार्ट आपको सेपरेशन में ट्रिगर देते हैं, वो इसी बात पे देते हैं क्योंकि आप दोनों मिरर सोल होते हो, कोई ना कोई आपको इशू या ब्लॉकेज है जो वो आपको ट्रिगर करके चले जाते हैं, उस पर आपको वर्क करना होता है, ठीक है। तो ये भी सारे साइन होते हैं। नेक्स्ट है, जब आपके काउंटर पार्ट की एंट्री होती है या डिवाइन मैस्कुलाइन की एंट्री होती है, then आपकी हेल्थ में इम्प्रूवमेंट होने लगता है, आपकी हेल्थ अच्छी होने लगती है। आपने देखा होगा जब आप कार्मिक के साथ होते हो या फॉल्स ट्विन फ्लेम के साथ होते हो, आपकी हेल्थ अच्छी नहीं रहती है, आप हमेशा डाउन फील करते हो, अनहेल्दी फील करते हो, लेज़ी फील करते हो, ठीक है, कुछ भी आप बहुत ज़्यादा पावरलेस फील करते हो। आ, ये सब चीज़ें आपके साथ फॉल्स ट्विन फ्लेम के साथ होती हैं। बट रियल ट्विन फ्लेम के साथ आप एक स्ट्रॉन्ग ऑरा के साथ खड़े होते हो, एक पावरफुल एनर्जी में आ जाते हो और आपकी जो हेल्थ है वो धीरे-धीरे इम्प्रूव होने लगती है, ठीक है। ये भी साइन है कि आप रियल ट्विन फ्लेम से डील कर रहे हो। नेक्स्ट है, अ, नेक्स्ट है आपकी और आपके काउंटर पार्ट की बहुत सी हॉबीज़, हैबिट सेम होंगी, ठीक है। आपकी फ़िज़िकल अपीयरेंस अपोजिट हो सकती है एक दूसरे से, आपका कॉम्प्लेक्शन डार्क हो, उनका फेयर हो, या उनका डार्क हो, आपका फेयर, या दोनों का सेम कॉम्प्लेक्शन है बट बॉडी जो है कहीं ना कहीं हाइट कम होगी या आप दोनों थोड़ा सा अलग दिखते होगे, ठीक है, अपोजिट एक दूसरे से थोड़ा बहुत, बट जो हैबिट्स होती हैं या इंटरेस्ट होते हैं या हॉबीज़ होती हैं वो आप लोगों की बहुत ज़्यादा मैच करती हैं एक दूसरे से, ठीक है। नेक्स्ट है आपका, जब आपकी डीएम की आपकी लाइफ में एंट्री होती है, आपको अपना फ्यूचर एकदम क्लियरली दिखने लगता है कि आपका फ्यूचर क्या है, आपको क्या करना था। अभी तक आप भटक गए थे, आपको नहीं समझ में आ रहा था, अपने फ्यूचर साफ-साफ नहीं दिख रहा था कि मुझे किस लाइन में जाना है, क्या करना है, क्या नहीं करना है, बट अब यहाँ से वो चीज़ें सारी क्लियर होने लगती हैं। आपको अपना फ्यूचर एकदम दिखने लगता है कि मुझे ये बनना था, या आपका जो कोई ड्रीम था जो कहीं पूरा नहीं हुआ, अब आपके अंदर फिर से वो चीज़ें जागने लगी हैं कि हाँ मुझे ये करना है और ये बन के दिखाना है, ठीक है। नेक्स्ट है आपके अंदर naturally unconditional love, self love, forgiveness, ये सब चीज़ें आने लगती हैं क्योंकि आपका हार्ट चक्रा कहीं ना कहीं एक्टिवेट हो जाता है आपके काउंटर पार्ट के आने के बाद। सिर्फ हार्ट चक्रा ही नहीं, आपके सेवन चक्रास एक्टिवेट हो जाते हैं और ये सारी चीज़ें unconditional love, self love, forgiveness, ये तब आती है जब आपका हार्ट चक्रा बैलेंस होने लगता है, एक्टिवेट होने लगता है, ठीक है। नेक्स्ट है आपको सिंक्रोनोसिटी एंजल्स नंबर जैसे कि जानते हैं eleven eleven, double two double two, triple three, triple four, इन सब नंबरों की बहुत ज़्यादा सिंक्रोनोसिटी होती है, जिससे एंजल्स डिवाइन आपको बता रहे होते हैं कि आपकी स्पिरिचुअल अवेकनिंग हुई है, आपकी ट्विन फ्लेम जर्नी है और इस जर्नी में आप हो और ये काउंटर पार्ट आपका डिवाइन मैस्कुलाइन है, ठीक है। नेक्स्ट है इंटेंस पुल, मतलब आप चाहोगे कि इस पर्सन से मैं कांटेक्ट नहीं करूँगी, बात नहीं करूँगी, अचानक से उस पर्सन का कॉल आ जाएगा उधर से, या आप सोचोगे मुझे इससे कोई कांटेक्ट नहीं रखना है, कोई रिलेशनशिप नहीं रखना है, और उधर से फिर से कांटेक्ट स्टार्ट हो जाएगा और आप बहुत अच्छे से बात भी करोगे। अभी आप कुछ देर पहले सोच रहे थे मुझे बात ही नहीं करनी है, कोई रिलेशनशिप ही नहीं रखना है, और जैसे ही कॉल आता है बहुत अच्छे से बात करने लगते हो, ऐसा लगता है कुछ हुआ ही नहीं, कुछ गलत हुआ ही नहीं। ये सब चीज़ें आपके साथ बहुत ज़्यादा होने लगती हैं। नेक्स्ट है स्ट्रॉन्ग कनेक्शन आपको फील होता है इस पर्सन के साथ, ठीक है। Let go बहुत ईजिली कर लेते हो आप, फर्स्ट ट्विन फ्लेम के साथ let go नहीं कर पाते हो, बहुत ज़्यादा अटैचमेंट होता है, ठीक है। वो आपके साथ गलत कर रहे होते हैं, आप बस हाँ में हाँ मिलाते रहते हो, बट अपने जो काउंटर पार्ट हैं आप सेपरेशन में ईजिली let go कर लेते हो, बहुत जल्दी चीज़ों को छोड़ देते हो, ठीक है। और सरेंडर बहुत जल्दी ईश्वर को कर देते हो कि जो हो रहा है अच्छे के लिए हो रहा है और जो होगा वो भी आगे अच्छे के लिए ही होगा। फ्री विल बहुत ज़्यादा आप देते हो अपने पर्सन को, ठीक है, क्योंकि आपका कहीं ना कहीं ट्रस्ट बढ़ जाता है, अपने आप पर भी बढ़ जाता है, गॉड पे भी बढ़ जाता है, और वो पर्सन जहाँ कहीं भी होता है आपके पास उसे आना ही आना होता है। कुछ आ, जो सेपरेशन है, एक आपका इल्यूज़न है, वो सिर्फ इसलिए है क्योंकि आपको कुछ अपना अपने ऊपर वर्क करना है, उन्हें अपने ऊपर वर्क करना है। जब दोनों अच्छे से वर्क कर लेते हैं, बेस्ट वर्जन बन जाते हैं, आप लोग रीयूनाइट हो जाते हो इस थ्री डी वर्ल्ड में भी, ठीक है। नेक्स्ट है इंटेंस आई कांटेक्ट, मतलब आपका आई कांटेक्ट ऐसा होता है कि आपको एकदम स्पार्कल, मतलब अजीब, मतलब जिसको एक्सप्लेन ही नहीं कर सकते, आप खुद फील कर सकते हैं इस कनेक्शन को, या जो आपका आई कांटेक्ट होता है आप बिल्कुल इग्नोर ही नहीं कर पाते हो एक दूसरे से। जैसे कुछ आइज़ कह रही हैं, आपकी सोल एक दूसरे को पहचान रही है। बहुत ही इंटेंस आई कांटेक्ट होता है ट्विन फ्लेम के बीच में, ठीक है। ये बहुत ही पावरफुल साइन है। नेक्स्ट है आपका टेलीपैथी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो जाती है, वो कहीं भी हो, आपसे दूर हैं या सेपरेशन में हो, नो कांटेक्ट जोन में हो, या आप ट्विन फ्लेम जर्नी में अभी अभी आए हो, बबल फेज भी चल रहा है, वो बात नहीं हो रही है, आप देखोगे आपकी टेलीपैथी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होती है। ये बहुत स्ट्रांग साइन है आपका ट्विन फ्लेम कनेक्शन में, ठीक है। नेक्स्ट है आपका, नेक्स्ट है आपके जो पार्टनर हैं डिवाइन मैस्कुलाइन, आपको बहुत ज़्यादा इनकरेज करेंगे, ग्रो करो आप अपनी लाइफ में, वो आपको कभी किसी चीज़ के लिए रोकेंगे नहीं, आप कुछ भी करोगे और उल्टा सपोर्ट करेंगे। सेपरेशन में तो नहीं करेंगे क्योंकि आपको खुद पे वर्क करना होता है। सेपरेशन से पहले या तो वो बबल फेस में ये सब चीज़ें बोलेंगे आपसे, या आपका जब सेपरेशन कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद आप लाइफ में जो कुछ भी कर रहे हो या करना चाहोगे तो वो आपको सपोर्ट ज़रूर करेंगे, आपको उन सब चीज़ों से रोकेंगे नहीं या मना नहीं करेंगे कि आप ये मत करो वो मत करो, ठीक है, उल्टा आपको सपोर्ट करेंगे। नेक्स्ट है आ, जब आप दोनों बात करोगे तो आपका इनर चाइल्ड, मतलब your inner inner child comes out when you are with them. आप उनके साथ होगे तो मतलब खुलकर हंसोगे, खुलकर बात करोगे, ऐसा लगेगा मैं कंप्लीट फील कर रही हूँ इस पर्सन के साथ, ठीक है। आपको फियर नहीं होगा, डर नहीं होगा और बहुत ईजिली से सब कुछ उनको बता दोगे, बहुत अच्छे से बात करोगे। और एक जो होता है ना खुलकर हंसना, खुलकर बात करना, अपनी हर प्रॉब्लम शेयर करना, अपनी हर अच्छाई बताना, वो सब चीज़ें आपके रियल ट्विन फ्लेम के साथ होती हैं, ठीक है। नेक्स्ट है आ, आपके जब काउंटर पार्ट आपकी डिवाइन मैस्कुलाइन एंट्री होती है, आप ट्विन फ्लेम जर्नी में हो और आपके जब डिवाइन मैस्कुलाइन आपके लाइफ में आते हैं तो आपको लगता है इससे पहले आपने ये कनेक्शन कभी फील ही नहीं किया, कार्मिक के साथ भी नहीं। आपको लगता है कि कार्मिक के साथ बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कनेक्शन होता है, रोमांटिक कनेक्शन होता है कार्मिक के साथ भी, बट वहाँ पे वो कनेक्शन भी फील लगने लगता है कि चाहे वो कितना भी कार्मिक आपका स्मार्ट हो, बहुत ज़्यादा चार्मिंग हो, बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल हो, कुछ भी हो, उसके जो जब रियल ट्विन फ्लेम आते हैं, चाहे वो कैसे भी दिखते हों, ठीक है, चाहे वो स्मार्ट हों या ना हो, वो अट्रैक्टिव हो, वो सॉरी वो हाइट उनकी कम हो या कम ज़्यादा हो या कैसे भी हो एक्स वाई जेड, पर आप अपने कार्मिक पार्टनर को वहाँ बिल्कुल इग्नोर कर देते हो। आपको अपना कार्मिक पार्टनर उस टाइम बिल्कुल भी नहीं अच्छा लगता, चाहे वो कितना भी सुंदर हो, कितना भी खूबसूरत हो, ठीक है। आपका काउंटर पार्ट का डार्क कॉम्प्लेक्शन है, डजेंट मैटर, उनकी हाइट कम है, डजेंट मैटर, वो देखने में ज़्यादा स्लिम ट्रिम है, डजेंट मैटर, ये सब चीज़ें मैटर नहीं करती हैं। और जो ट्विन फ्लेम्स होते हैं बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव दिखते हैं, अट्रैक्टिव लगते हैं, चाहे वो कैसे भी हो, ठीक है। तो आप फील करोगे कि ये पर्सन से जैसा कनेक्शन है, ऐसा मैंने कनेक्शन कभी फील ही नहीं किया। बहुत ज़्यादा लविंग, बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन, बहुत ही ज़्यादा प्योर प्योर लव आप वहाँ पे फील करते हो, ठीक है। तो ऐसा फील होता है जब आपके रियल डिवाइन मैस्कुलाइन होते हैं और आप ट्विन फ्लेम जर्नी में होते हो, ठीक है। और नेक्स्ट है इंस्टेंट बेस्ट फ्रेंड। आप दोनों एक तरी एक बेस्ट फ्रेंड बन के एक दूसरे से बात करते हो, ठीक है। आपके अंदर कोई कमी है, उनके अंदर कोई कमी है, कोई अच्छाई है, बुराई है, वो सब चीज़ें आप शेयर करते हो और एक बेस्ट फ्रेंड की तरह एक दूसरे को सपोर्ट करते हो हमेशा, ठीक है। नेक्स्ट है मिरर एवरीथिंग। हर चीज़ आप मिरर करते हो एक दूसरे की, अच्छाई भी बुराई भी, ठीक है, क्योंकि आप दोनों मिरर सोल हो, जो आप दोनों एक दूसरे को ट्रिगर भी करते हो, एक दूसरे को ब्लॉकेज इशू पे वर्क बहुत जल्दी कराते हो। अगर उनके अंदर कोई कमी होगी आप ट्रिगर कर दोगे या आपके अंदर होगी तो वो आपको ट्रिगर कर देंगे। नेक्स्ट है stay align with your soul. जब आपके रियल डिवाइन मैस्कुलाइन आपकी लाइफ में आते हैं, आपका रियल ट्विन फ्लेम आपकी लाइफ में आता है, आप अपनी सोल से अलाइन हो जाते हो। कार्मिक पार्टनर के साथ आप कभी भी अपनी सोल से अलाइन नहीं होते हो, ठीक है। आपकी अवेयरनेस नहीं बढ़ी हुई होती है, आप बहुत थ्री डी वर्ल्ड में ही खोए रहते हो, आपकी डायमेंशन नहीं बढ़ती है। पर रियल ट्विन फ्लेम के आने के बाद आपकी डायमेंशन चेंज होती है, अपनी सोल से अलाइन होते हो, आप की अवेयरनेस बढ़ती है, बहुत चीज़ें चेंज होने लगती हैं जब आपके रियल ट्विन फ्लेम आपकी लाइफ में आते हैं। नेक्स्ट है आ, जब आपके रियल ट्विन फ्लेम आपकी लाइफ में आते हैं, आपका ट्रस्ट ड्रीम पे बढ़ जाता है, विजन पे बढ़ जाता है, आपके स्पीड गाइड पे बढ़ जाता है, खुद पर बढ़ जाता है, गॉड पे बढ़ जाता है। ये बहुत ही पावरफुल साइन होता है रियल ट्विन फ्लेम के आने के बाद, ठीक है। उससे पहले ये सब चीज़ें आपको फेक लगती होंगी, ड्रीम, विज़न, गॉड सब कुछ, बट नहीं, जब आपके काउंटर पार्ट आते हैं ये सब चीज़ें आपको आ, एक ट्रस्ट वाली साइड में लेकर जाती हैं। आप ट्रस्ट करना बहुत जल्दी सीख जाते हो ईश्वर पे, ठीक है। किसी पे करें ना करें, पर ये सब चीज़ों पे आप बहुत ज़्यादा बिलीव करते हो।
नेक्स्ट है your life completely change, मतलब काउंटर पार्ट के आने के बाद आपका सेपरेशन हुआ है, कुछ भी हुआ है एक्स वाई जेड, आप देखोगे आपकी पॉजिटिवली, आपकी पॉजिटिव वे में आपकी लाइफ चेंज हुई है। काउंटर पार्ट के साथ सब कुछ दूर है तब भी आपकी लाइफ में ज़रूर ग्रोथ हो रहा होगा, कुछ ना कुछ पॉजिटिव चेंज हो रहा होगा, आपकी लाइफ हेल्थ इंप्रूवमेंट हो रही होगी, आपकी लाइफ में आपकी ग्रोथ हो रही होगी, आपकी लाइफ में अबंडेंस आ रही होगी। गलत चीज़ें भी होती हैं, ट्रिगर भी मिलते हैं, बट वहाँ पर एक ट्रस्ट खुद पर, ईश्वर पर कि हाँ ये सब चीज़ें ठीक हो जाएंगी, ये हो रहा है मेरी ही कमी से हो रहा है, मेरी ही गलती से हो रहा है, एक्सेप्टेंस की एनर्जी, ठीक है, ये सब चीज़ें होती हैं जब रियल ट्विन फ्लेम आपकी लाइफ में आ जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है डीएम को देखकर, काउंटर पार्ट को देखकर आपको ऐसा लगेगा कि इस पर्सन से मैं पहले कभी मिल चुकी हूँ या मैंने इसको कहीं देखा है, याद तो नहीं आता है आपका जो बर्थ था पहले, वो सब चीज़ें नहीं याद रहती हैं, बट अंदर से ऐसा फील होता है क्योंकि आपकी सोल एक दूसरे को पहचान रही होती है, ऐसा फील होता है मैंने इस पर्सन को कहीं देखा है या मैं इससे कहीं मिल चुकी हूँ। आपको देजा वो बहुत ज़्यादा होने लगता है जब आपके रियल ट्विन फ्लेम आपकी लाइफ में आते हैं। तो ये सारे साइन अगर आपसे मिलते हैं then आप समझ जाओ कि आपका जो पार्टनर है आ, वो रियल डिवाइन मैस्कुलाइन है, आप ट्विन फ्लेम जर्नी में हो और जो आपका सामने वाला पर्सन है वो रियल ट्विन फ्लेम है। तो रियल ट्विन फ्लेम के साथ हमेशा ऐसा ही होता है, ठीक है, हर चीज़ में इम्प्रूवमेंट आता है, चाहे वो आपका फ्यूचर हो, चाहे वो आपकी हेल्थ हो, चाहे वो आपकी फैमिली हो, चाहे वो आपका कुछ भी एरिया हो, ठीक है, धीरे धीरे हर एक चीज एरिया में चेंजेस आने स्टार्ट हो जाते हैं पॉजिटिवली। तो जिनके ये क्वेश्चन थे या जिनको ये लग रहा था कि फॉल्स ट्विन फ्लेम कौन होते हैं, रियल ट्विन फ्लेम कौन होते हैं, अंतर नहीं कर पा रहे थे, या जो मैंने पहले फॉल्स वाले ट्विन फ्लेम के बताए हैं वो रियल ट्विन फ्लेम में होते हैं, नहीं, ऐसा नहीं होता है। रियल ट्विन फ्लेम के आने के बाद आप स्पिरिचुअली बहुत ज़्यादा ग्रोथ करते हो, स्पिरिचुअल पाथ पे चलते हो और अपना जो स्पिरिचुअल वर्ल्ड है उस पर बहुत ज़्यादा वर्क करते हो, प्रैक्टिस करते हो, ठीक है। और डीएम आपसे कितना भी दूर हो उनके लिए आपको कोई भी निगेटिविटी नहीं रहती है, कोई हेट एनर्जी, ब्लेम, जज, इशू, ये सब चीज़ें आपकी वैनिश होना स्टार्ट हो जाती हैं। आपके बीच अनकंडीशनल लव होता है, कंडीशनल लव नहीं होता है, जैसे कि कार्मिक पार्टनर में होता है या फॉल्स ट्विन फ्लेम के बीच में होता है। क्योंकि फॉल्स ट्विन फ्लेम के एक नीड होती है किसी भी तरीके की, आपको सपोर्ट नहीं करेंगे, आपको गलत रास्ते पे ले जाएंगे, या इमोशनली आप चाहोगे, आप जब जब उनका सपोर्ट चाहोगे फॉल्स ट्विन फ्लेम आपको सपोर्ट नहीं करेंगे, बट आप हमेशा उनके लिए अवेलेबल रहोगे, आप उनको हमेशा सपोर्ट करोगे फॉल्स ट्विन फ्लेम में, ऐसा होता है, ठीक है। रियल ट्विन फ्लेम में आप दोनों एक दूसरे को सपोर्ट करते हो, बट जो एक सेपरेशन आता है वो कुछ आपको सिखाने के लिए आता है। वो चीज़ें भी जब हील हो जाती हैं, बैलेंस हो जाती है, आप देखते हो आपका पार्टनर आपको सपोर्ट कर रहा है, आपको इग्नोर नहीं कर रहा है, आपको अवॉइड नहीं कर रहा है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें अगर आपसे मिलती हैं तो आप रियल ट्विन फ्लेम हो, ठीक है।
आ, तो ये था रियल ट्विन फ्लेम के ऊपर वीडियो। नेक्स्ट वीडियो में मैं फिर मिलूंगी, तब तक अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।